हाई फ्रेंड्स मेरा ना मैं कृष्णा और आप देख रहें टेक्टु आज तो चलिए आज हम जानेंगे उन्डेश लाप्टब में कैसे अप्रेडिंग सिस्टम को बेक अप बनाते हैं तो पहले मैं आपको बताऊंगा 16GB या 32GB का पेंडरेव आप ले लीजिए रन ओपन कीजिए आपकी कम्पूडर में जो लाप्टब में बेकप बनाना चाहते हैं वहाँ पर टाइप कीजिए रिकोबरी ड्राइब विदाउट स्पेस ओके केजिए जैसे ओके करेंगे एक नियू इंडोज ओपन हो जाएगा देखिए मैंने यहाँ पर ओके कर लिया तो पेंडरेट डिटक्ट होने के लिए थोड़ा सा समय लग रहा है इसको दो से लेके तीन मिनट तक आपको टाइमिंग लगेगा तो पैसेंस लेके आप बेटिए थोड़ा वेट कीजिए और यह मैं आपको पता दूँ जब यह बेकप का प्रोसेजर आप करते रहेंगे तब कोई आपका लापटाप में अधर कोई भी चीज़े से यूज मत कीजिए क्योंकि जब आप बेकप करते होंगे कोई अगर बेकप केंचल होता है तो वे इस रिलेटेड इसूज आ सकता है अन फ्यूचर आपको बेकप जो बनाया रहेंगे वह बेकप ऑन फ्यूचर वह फ्री लोडेड हो या फिर आप लाइसिंस पर्सेश करके डाले है उसके साथ आप बेकप बना के रख सकते हैं सेप्रेडली अन फ्यूचर अगर वेस रिलेडेड कोई भी इसूज आता है तो आप फ्री लोडेट सेकंड टाइम फिर से कर सकते हैं तो यहां पर देखिए जै इतना दिखा रहा है उसका डबल यूज कीजिए क्योंकि अगर 8GB का डेटा रहेगा या 16GB का जैसे की डेटा दिखा रहा है तो 16GB का अगर में पेंड्राव यूज करता हूं तो उस पर 14.7GB संथिंग मिलता है तो उस पर OS में कुछ ने कुछ फाइल स्कीप कर जाता है जो कि आन फ्यूचर जाके आपको प्रॉब्लम आता है तो मैं आपको पता हूंगा कि वहां पर जितना भी स्पेस दिखाएगा उससे डबल ही उस कीजिए क्योंकि जैसे के 8GB दिखा रहा है तो 8GB में आपको 7.5GB मिल रहा है तो वहां पर 14.7GB मिल रहा है तो 32GB या 16GB मैं आपको र पेंचल का अप्शन है यह आपको फिनेश के अप्शन के विजेवल रहेगी अब वहां पर फिनेश कर लिजाए और सेफ रिमॉब करके पेंड्राइब को विदाउड यूज और अधर यूज के लिए मत यूज कीजिए उसको साइड में रख दीजिए तो अन फ्यूचर को कोई भी इसूज आता है तो आप फिर से फ्री लोड़ेट लोड कर सकते है औरिजिनल विदेश को अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सस्क्राइब कीजिए और कमेंट करना मत बुलिए थैंक यू